असलाम नेकुम स्टुडेंट्स फॉर्थ क्लास हावर यूबेटर टुडे इस एटीन जुलाई और आपका जो रिटन और ओरल टास्क है वो है एसे स्मोग रिमेनिंग हाफ ठीक है आपने नोटबुक इसी तरह से रेडी करनी है नीट राइटिंग में सेटरडे एटीन जुलाई 2020 क्लास वक नमबर हो जाएगा आपका 25 होमवग है आपका फॉर्म्ज ओफ वर्प 46 तु 50 जो आपने अपनी होमवग की नोटबुक पर नेट राइटिंग में लिखने है ऐसे स्मोग फर्स्ट हाफ कल किया था हमने नेक्स रिमेनिंग हाफ इसन नोटोल लाई हम अम्हें बगिए ज़ केंट राइट लाई वाई लाई आपका इन ग्वार्मा इन व्र स्मोग देवाटर्ट लूट फटोलोग इन फ्यमे रिमोव कारपेटिंग नमबर थ्री ग्रोव प्लांट्स ठीक है इसके बाद आपका जो है जनरल बुक यह आपके पास है जनरल बुक इसका पेज नमबर 21 आपके आज के टास्क में शामिल है 21 पे है डिग्री आफ एड्जेक्टिव ठीक है इसमें आपको बताया है पॉजिटिव डिग्री क्या होती है कमपेरिटिव डिग्री क्या होती है सुपरलेटिव डिग्री कैसे होती है और यह कैसे बनती है दिपॉजिटिव डिग्री इसमें चीजों की सिर्फ जाती सिफ्त मतलब उसकी जो खास खुब होती है इनसान की जाटी वो बताई जाती है जैसे के आहमद इस अ टॉल बॉय टॉल इसकी क्या है पॉजिटिफ डिग्री है कि वो लंबा है जाती सिफत है उसकी comparative degree इसमें दो चीजों की सिफात का आपस में मकाबला किया जाता है मतलब एक को दूसरे के साथ compare किया जाता है जैसे कि एहमद is taller than अश्रफ taller than कि वो अश्रफ से जादा लंबा है एहमद ठीक है इस दर्जे के बाद हमेशा then का लफ जाता है चीज या शक्स दिगर तमाम चीजों या शक्सों से अच्छा या बुरा है गोया कल के साथ मकाबला किया जा सकता है ठीक है इसमें बताया जाता है कि कोई चीज ज़्यादा अच्छी है ज़्यादा बुरी है ये देख ले मसलन अहमद is the tallest why in the class ठीक है अब नेक्स्ट नोट इस दरजे के पहले दा जरूर लगाया जाता है दा देख़ए दा tallest why in the class ठीक है पॉजिटिव के बाद ए आर लगाने से comparative बनता है और est लगाने से superlative बनता है जैसे अब देख ले tall, taller, tallest cold, colder, coldest fast, faster, fastest ठीक है simple होगा उसको er लगाएंगे तो वो comparative बन जाएगा और अगर est लगाएंगे तो वो superlative बन जाएगा यह आपका आज का learning task है आपने याद करना है